हेलो बच्चों बच्चों आप सभी का मेरे चैनल पर स्वागत है। मैं आज आपको कबीरदास जी का एक दोहा पढ़ा रही हूँ। यदि आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो चलो मैं शुरू करती हूँ। पाहन पूजे हरि मिले तो मैं पूजू पहाड़, ताते ये चाखी भली पीस खाए संसार। सबसे पहले आप दोहे के कठिन शब्द देख लीजिए। पाहन का मतलब होता है पत्थर, हरि मतलब भगवान या ईश्वर, पहाड़ का मतलब होता है पहाड़ या पर्वत, भली मतलब अच्छी, और चाखी बोलते हैं अनाज पीसने की चक्की, जिसे अनाज पीसा जाता है, जिसे अनाज पीसकर आटा बनाया जाता है, जिसकी हम रोटियां बनाते हैं। ठीक है, तो इस दोहे में कबीरदास जी ने मूर्ति पूजा जैसे आडंबरों का विरोध किया है। उन्होंने हिंदू लोग जो मूर्तियों की पूजा करते हैं उस पर एक कमेंट किया है, उस पर व्यंग किया है। कबीरदास जी ये मानते थे कि जब तक हमारा मन शुद्ध नहीं है, मतलब हमारे मन में छल कपट अहंकार जैसे भाव है, तो पत्थर को पूजने से कोई लाभ नहीं है, क्योंकि ईश्वर की पूजा के लिए किसी भी मूर्ति पूजा की आवश्यकता नहीं है, ऐसा कबीरदास जी मानते थे। ईश्वर की पूजा मन से और आत्मा से की जानी चाहिए। ठीक है, अब मैं इसका आपको दोहे का लाइन बाय लाइन सरल अर्थ बताऊंगी और उसके बाद भावार्थ बताऊंगी। आप वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। पाहन पूजे हरि मिले तो मैं पूजू पहाड़। देखो बच्चों, दोहे में शब्द कम रहते हैं तो कुछ चीजें, कुछ शब्द हमें अपनी तरफ से जोड़ने पड़ते हैं। जैसे यहाँ पर हम जोड़ेंगे यदि, ठीक है, तो यदि पाहन का मतलब होता है पत्थर, पूजे यानी पूजने से, हरि यानी भगवान ईश्वर, मिले यानी मिल जाए। तो कबीरदास जी कह रहे हैं कि यदि पत्थर को पूजने से भगवान मिल जाएं तो मैं पूजूं यानी पूजूंगा। पहाड़ का मतलब होता है पहाड़, पहाड़ या पर्वत। तो कबीरदास जी कह रहे हैं कि यदि पत्थर को पूजने से, हिंदू लोग मूर्तियों की पूजा करते हैं ना भगवान की पूज, भगवान को खुश करने के लिए, उसी बात पर उन्होंने एक व्यंग किया है, कमेंट किया और उन्होंने कहा है कि यदि पत्थर को पूजने से ईश्वर मिल जाए तो मैं तो पूरे पहाड़ को ही पूजूंगा, क्योंकि पहाड़ ही सबसे बड़ा पत्थर होता है ना, इसीलिए। लेकिन ऐसा संभव नहीं है, लेकिन ऐसा नहीं है। अब आगे देखिए, ताते ये चाखी भली पीस खाए संसार। ताते का मतलब है उससे, उससे ये चाखी, ये चाखी मतलब चक्की, अनाज पीसने वाली चक्की, जिससे अनाज पीसा जाता है, जिससे आटा बनाया जाता है और फिर हम रोटियां बनाते हैं। पहले के ज़माने में हर घर में ये अनाज की चक्की मिलती थी, ये भी पत्थर की होती है। इससे क्या होता है कि गेहूं, बाजरा, हर तरह का अनाज पीसा जाता है, आटा बनाया जाता है।
अब ये नहीं मिलती है, पर पहले हर घरों में मिलती थी, घर में ही आटा बनाया जाता था। तो कबीरदास जी कह रहे हैं कि ताते ये चाकी भली कि उससे तो ये पत्थर की चक्की ही भली मतलब अच्छी है, क्योंकि जो ये जो पत्थर की चक्की है ये तो बहुत उपयोगी होती है, यूजफुल होती है। कैसे? पीस खाए संसार, कि इस चक्की से तो पीस यानी पीस कर, खाए यानी खाता है, संसार यानी पूरी दुनिया के लोग, कि इससे तो पूरी दुनिया के लोग आटा पी, अनाज पीस कर आटा बनाकर पूरे दुनिया के लोग खाते हैं। इसका मतलब है कि ये चक्की पूरे संसार के लोगों का पेट भरती है, ये भोजन देती है, क्योंकि उससे आटा पीसा जाता है ना। इसीलिए कबीरदास जी ने मूर्ति पूजा से अच्छा तो उन्होंने अनाज की जो चक्की होती है, जो पत्थर की होती है, उसको अच्छा बताया है, क्योंकि ये पूरे संसार का भरण पोषण करती है, उससे आटा पीसा जा सकता है। अब इसका आप भावार्थ देखिए। कबीरदास जी मूर्ति पूजा जैसे आडंबरों का विरोध करते हुए कहते हैं कि यदि पत्थर, यहाँ पे पत्थर का मतलब मूर्ति से है, है ना, तो यदि पत्थर पूजने से ईश्वर की प्राप्ति की जा सकती है तो मैं पूरा पहाड़ ही पूजना चाहूँगा, पर ऐसा संभव नहीं है, ऐसा पॉसिबल नहीं है, ठीक है। इस पत्थर की मूर्ति से अच्छी तो पत्थर की चक्की है, जिसके द्वारा अनाज पीसकर पूरे संसार का भरण पोषण किया जाता है, अर्थात सारे संसार को भोजन खिलाया जाता है। आशा करती हूँ आपको ये दोहा समझ में आ गया होगा। धन्यवाद।